हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगा Petronet LNG share के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं इसके फंडामेंटल्स बताऊंगा, इसके रेवेन्यू मॉडल के बारे में बात करूंगा, इसके फोरकास्ट बताऊंगा अगले आने वाले एक साल के लिए, इसके फाइनेंशियल, इसके होल्डिंग पैटर्न, क्या हमें किस प्राइस के अंदर इसके अंदर एंट्री करनी चाहिए, क्या हमें ये शेयर खरीदना चाहिए या नहीं, लॉन्ग टर्म में ये कैसा कर सकता है, और भी बहुत सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर मैं देने की कोशिश करूंगा दोस्तों। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली मेरे चैनल पे डालता रहता हूँ। दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं Petronet LNG share के बारे में। दोस्तों ये जो Petronet LNG share है, ये इस कंपनी के बारे में आ, हम जान लेते हैं पहले। दोस्तों किसी भी शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस कंपनी के बारे में, उसके रेवेन्यू मॉडल के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। दोस्तों ये जो Petronet LNG company है, ये 1998 के अंदर ये दिल्ली के अंदर इन्वेंट की गई थी। Government of India, government of India ने ये कंपनी जो है इन्वेंट की है दोस्तों। दोस्तों आ, इसका हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली के अंदर है। दोस्तों इसको बहुत सारी कंपनियों को मिला के एक्चुअली उनकी द्वारा ये कंपनी बनाई बनाई गई। O N G C, B P C L, I O C, इन सबको एक्चुअली उनका जॉइंट वेंचर करके इस कंपनी को Petronet LNG को बनाया गया दोस्तों। बेसिकली ये जो कंपनी है इसका नाम से ही आपको पता चल गया होगा एलएनजी। एलएनजी मतलब एलएनजी गैस दोस्तों, ठीक है दोस्तों। गैस जो होता है, नेचुरल गैस जो होता है, जो गाड़ियों के अंदर हम लोग यूज़ करते हैं या घर के अंदर जो यूज़ करते हैं, उसकी, उसको इंपोर्ट करना और उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, ये इस कंपनी का काम है दोस्तों। गवर्नमेंट की है दोस्तों। और ये जो इसके जो आ, इसको जो सेटअप किया गया है, टर्मिनल सेटअप किया गया है रिस्टोरेशन मतलब स्टोर करने के लिए, वो गुजरात के अंदर, गुजरात दहेज के अंदर और दूसरा है केरला के अंदर, केरला कोची के अंदर दो ऐसे टर्मिनल खोले गए और वहाँ पे इसको स्टोर किया जाता है, इस गैस को स्टोर किया जाता है और पूरे इंडिया के अंदर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है दोस्तों। तो बेसिकली रेवेन्यू मॉडल बहुत बेहतरीन है दोस्तों। रीज़न ये है दोस्तों, इनकी मोनोपोली है इसमें, इसमें कोई दूसरा काम नहीं करता, दूसरा कोई भी नहीं है जो इस सेक्टर में इंडिया के अंदर काम करता है दोस्तों, दूसरा कोई भी नहीं है। तो बिल्कुल इनकी मोनोपोली है, क्योंकि गवर्नमेंट का है तो इनकी पूरी की पूरी मोनोपोली है इसके अंदर, एलएनजी गैस डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो गैस डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह जो सेंटर्स है उनके फोटोज़ यहाँ पे नेचुरल गैस के यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि कौन से प्राइस पे हमें इसके अंदर एंट्री लेनी चाहिए या ये चार्ट पे अभी कैसा कर रहा है दोस्तों। आप चार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे चार्ट में अगर देखें तो आज इसके अंदर गिरावट हुई है और 1.16% का लॉस इसने शेयर होल्डर को दिया है। वन वीक की बात करें यहाँ पे तो 2.16% का प्रॉफिट इसने पॉजिटिव रिटर्न बना के दिया है। वन मंथ की बात करें दोस्तों तो वन मंथ में 7.83% का लॉस इसने शेयर होल्डर को बना के दिया है।
एक साल की बात करें तो 9.56 परसेंट का लॉस इसने इन्वेस्टर को दिया हुआ है। पाँच सालों की बात करें यहाँ पे तो पाँच साल में बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट इसने बना के दिया है। पाँच साल में बहुत ही बेहतरीन दोस्तों, दो गुना से भी ज़्यादा पैसा इसने बना के दिया है, दो गुना से भी ज़्यादा, बहुत ही बेहतरीन दोस्तों। अब देख लेते हैं मैक्स का डेटा। मैक्स अगर दो देखे दोस्तों 2004 में ये कंपनी लिस्ट हुई थी, पिछले 16 सालों का डेटा है। 16 सालों में बत्तीस सौ बयानवे परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिया है। बत्तीस सौ बयानवे मतलब बहुत ही बेहतरीन दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन रिटर्न इस कंपनी ने इन्वेस्टर्स को बना के दिया है। ऑब्वियसली मैं इसको मल्टीबैगर रिटर्न बोल सकता हूं दोस्तों। अब देख लेते हैं किसी ने पाँच सालों तक इसके अंदर सिप की होती तो उसको ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न मिलता, बहुत ही बेहतरीन। ये यहाँ पे भी कंपनी बेहतरीन कर रही है। लार्ज कैप कंपनी दोस्तों, छत्तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है दोस्तों। पी रेशो जो है वो भी काफ़ी बेहतरीन है, थर्टीन का पी है। प्राइस टू बुक रेशो की बात करें तो थ्री पॉइंट ट्वेंटी का है। डिविडेंड ये कंपनी बहुत बढ़िया देती है, साढ़े पाँच परसेंट का डिविडेंड देती है। प्राइस फोरकास्ट देख लेते हैं अगले आने वाले एक साल का। यहाँ पे 38 एनालिस्ट ने इसको एनालाइज किया हुआ है और उसमें से 79% एनालिस्ट इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे प्राइस फोरकास्ट जो है वो अगले एक साल का है, सितंबर 2021 को ये प्राइस हो सकती है, ऐसा प्रेडिक्शन किया गया है एनालिस्ट के थ्रू। यहाँ पे हायर साइड में 61% की हायर साइड है दोस्तों, और मीडियम भी रहा तो यहाँ से 28% की हायर साइड है, और लोअर भी रहा दोस्तों तो ये ऊपर ही जाएगा 8.46%, मतलब ये जो है हाई जा सकता है 391 को, मीडियम रहा तो 305 को, और लोअर रहा तो भी दो सौ सत्तावन रुपये को। मतलब दोस्तों यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो जो है ना वो बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे रिवॉर्ड ही रिवॉर्ड दिख रहा है, रिस्क अभी है ही नहीं दोस्तों, बची ही नहीं। ऐसे शेयर मुझे बहुत पसंद आते हैं जिसके अंदर रिस्क बहुत कम होती है और रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा होता है। अब देख लेते हैं इसके फाइनेंशियल। फाइनेंशियल में हम लोग देखें दोस्तों तो टोटल रेवेन्यू जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। 2018 के अंदर तीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू था, वो बढ़ के पैंतीस हज़ार आठ सौ तीस का रेवेन्यू हो गया है दोस्तों। कोविड हो या कुछ भी हो, इसको कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसका रीज़न ये है कि एलएनजी गैस जो है वो सबको लगता ही है दोस्तों। यहाँ पे नेट इनकम की बात करें तो ग्यारह सौ दस रुपये का नेट इनकम था, अब वो बढ़ के सत्ताईस सौ तीन का नेट इनकम हो गया। ईपीएस मतलब price earning per share, earning per share भी दोस्तों चौदह से बढ़कर अठारह हो गया है, वो जो कि काफ़ी बेहतरीन है दोस्तों। आप देख लेते हैं कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो कितना है।
दोस्तों फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास है 2822 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। दोस्तों ये फ्री कैश फ्लो कंपनी जब प्रॉब्लम में होती है तब उसको यूज़ में आता है। इसके कॉम्पिटिटर देख लेते हैं कौन कौन है। दोस्तों Aegis logistic, Great Eastern Shipping Company, India Tourism and Development Corporation. दोस्तों इन सब में Petronet LNG का पी बहुत ही कम है, प्राइस टू बुक रेशियो भी बेहतरीन है और ये कंपनी मल्टीबैगर रिटर्न भी दे रही है, तो मुझे अच्छी लग रही है और डिविडेंड इसका सबसे ज़्यादा है। अब देख लेते हैं होल्डिंग पैटर्न। होल्डिंग पैटर्न की दोस्तों बात करें यहाँ पे तो प्रमोटर के पास अराउंड 50% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास 7.82% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट के पास eight point seven point eight five percent की होल्डिंग है, फॉरेन इन्वेस्टर के पास 30.15 की होल्डिंग है। अदर पार्टीज मतलब आप और मेरे जैसे रिटेल निवेशक उनके पास 12.99 मतलब 13% की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग थोड़ी सी कम की है पिछले 4-5 महीनों के अंदर। अब फॉरेन इन्वेस्टर का ग्राफ देख लेते हैं, फॉरेन इन्वेस्टर ने इसके अंदर होल्डिंग बढ़ाई है, 25 से 29% की है। ये बात अच्छी लगी है मुझे दोस्तों। यहाँ पे अभी कौन से रेट पे हमें इसको अंदर एंट्री करनी चाहिए दोस्तों, मुझे ऐसा लग रहा है दो सौ बीस रुपये के नीचे आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं। ये भी रेट एंट्री करने के लिए दो सौ सैंतीस रुपये वो भी बहुत अच्छा है। मगर एक बात का आप ध्यान रखिए, यहाँ से ये शेयर आठ नौ परसेंट और गिर सकता है, आठ नौ परसेंट और गिर सकता है। तो बल्क में बाइंग बिल्कुल मत कीजिए, चंक में बाइंग कीजिए दोस्तों। लॉन्ग टर्म के लिए भी ये बेहतरीन शेयर हो सकता है। मगर दोस्तों आप एक बात का ध्यान रखिए, एक शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही रिस्की होता है। पोर्टफोलियो को हमेशा डाइवर्सिफाई रखिए। एक पोर्टफोलियो के अंदर हमेशा एटलीस्ट पंद्रह शेयर होने ही चाहिए, पंद्रह शेयर, ये मेजर सजेशन है दोस्तों। कुछ लोग कहेंगे तीन चार शेयर या आठ दस शेयर रखो, मगर मैं सजेस्ट करता हूँ आप हर सेक्टर के कुछ कुछ शेयर्स रखिए। रिटेल निवेशकों के लिए मेरे ख्याल से एफ एम सी जी, बैंकिंग के, बैंकिंग सेक्टर के, रियल एस्टेट, ऑटो सेक्टर, इन शेयर, इन सारे शेयरों को और एफ एम सी जी के पैकेजिंग, उन सारे शेयरों को आपके पोर्टफोलियो में रख सकते हैं दोस्तों। मगर दोस्तों कभी भी शेयर के अंदर बाइंग करने, करने के टाइम पे बल्क में बाइंग बिल्कुल मत कीजिए, चंक में बाइंग कीजिए दोस्तों। दोस्तों आपको कुछ भी क्वेश्चन है Petronet LNG के बारे में या किसी और शेयर के बारे में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.